तो आज सुबह बहुत ही शॉकिंग न्यूज सुनने को मिली जिधर डाना वाइट ने रिवील किया कि Charles Oliveira injured हो गया है और अब उसकी fight against Islam Makhachev UFC 294 में कैंसिल हो गई है। तो ufc को इसको लेकर जरा भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि एक ही कॉल में the great Alexander Volkanovski 10 days के शॉर्ट नोटिस पर currently the most dominant lightweight fighter the champion Islam Makhachev के साथ फाइट करने के लिए रेडी है। एब्सोल्युटली ये सैवेज मूव है Alexander Volkanovski का, क्योंकि जस्ट अभी एल्बो सर्जरी से रिकवर करने के बाद ही बिना प्रैक्टिस या ट्रेनिंग कैंप के Alexander Volkanovski ने डिसाइड कर लिया और वो अब Charles Oliveira को रिप्लेस करके एक वेट क्लास ऊपर जाकर Islam Makhachev के साथ रीमैच फाइट करने वाला है। अब इस पर थोड़ी देर में और बात करेंगे, बट पहले देखते हैं कि Charles Oliveira को हुआ क्या जिसकी वजह से Charles Oliveira को एकदम से विड्रॉ करना पड़ा और क्यों डाना वाइट पिस्ड ऑफ है Charles Oliveira के टीम मेंबर से। तो according to Dana White, Charles Oliveira ने आज ब्राजील से फाइट पकड़नी थी अबू धाबी के लिए, but yesterday Charles Oliveira training और स्पारिंग कर रहा था और उसकी किस्मत देखो, उस स्पारिंग सेशन के फिफ्थ राउंड यानी कि लास्ट राउंड में Charles Oliveira ने एक मैसिव कट को सफर कर लिया। इस फोटो में हम देख सकते हैं कि Charles Oliveira का ये कट बहुत बड़ा है और ये डायरेक्टली उसको लगा है आईब्रो पे। अब इधर Charles Oliveira उसके टीम मेंबर्स गलती ये कर देते हैं कि वो ufc को बिना बताए ही हॉस्पिटल चले गए और उन्होंने हॉस्पिटल में स्टिचेस को लगवा लिया। अब स्टिचेस लेते हैं 4 टू 5 वीक्स हील होने के लिए, बट फाइट को तो सिर्फ 10 डेज बाकी हैं, इसीलिए इस फाइट को कैंसिल करना पड़ा। तो डाना वाइट अपने इंटरव्यू में Charles Oliveira के टीम मेंबर से दो चीजों को लेकर बहुत ज्यादा पिस्ड ऑफ था। सबसे पहली चीज, जैसे मैंने अभी पहले कहा कि Charles Oliveira ने ufc को बिना बताए ही स्टिचेस लगवा दिए और ये चीज Charles Oliveira और उसकी टीम को नहीं डिसाइड करनी चाहिए थी और उन्हें स्टिचेस को लगवाने से पहले ufc को बताना चाहिए था। बट स्टिल अगर हम इस चीज को नॉर्मल वे से देखें तो मुझे तो समझ नहीं आया कि डाना वाइट इतना ज्यादा क्यों पिस्ड ऑफ हो गया कि Charles Oliveira उसकी टीम ने स्टिचेस लगवाने से पहले ufc से बात नहीं की। अब ये चीज मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये कट सच में बहुत बड़ा है, तो विद और विदाउट ufc स्टिचेस तो लगने ही थे। अब सेकंड पॉइंट जो मेन पॉइंट है, और इधर मैं एग्री करूंगा कि सच में डाना वाइट का एंग्री होना वैलिड था क्योंकि ufc ने Charles Oliveira की टीम को बता दिया था कि उन्हें ये बात लीक नहीं करनी है। अकॉर्डिंग टू डाना वाइट उन्होंने Charles Oliveira और उसकी टीम से पूरी बात कर ली थी कि उन्हें कुछ भी नहीं बोलना है Charles Oliveira की इंजरी को लेकर, क्योंकि टाइम के अकॉर्डिंग अबू धाबी में रात है और सब सो रहे हैं और ufc अबू धाबी में सुबह होने का वेट कर रही है। डाना वाइट ने यह भी कहा कि पब्लिक को बताने से पहले वो सबसे पहले अबू धाबी के ऑफिशियल से बात करना चाहते थे और उन्हें ही सबसे पहले इंफॉर्म करना चाहते थे और फिर उसके बाद Islam Makhachev और उनकी टीम को इंफॉर्म करना था। पर Charles Oliveira के टीम मेंबर्स ने इस बात को लीक कर दिया and according to Dana White wordings they couldn't keep their mouth shut. Charles Oliveira के टीम मेंबर से ये बात लीक हो गई और इसलिए डाना वाइट इतना ज्यादा पिस्ड ऑफ था। पर अब जो इंजर्ड हो गया वो इंजर्ड हो गया, इसीलिए अब बात करते हैं करंट फाइट के बारे में, यानी कि न्यू ufc 294 की main event lightweight champion Islam Makhachev versus featherweight champion Alexander Volkanovski की रीमैच फाइट के बारे में। वेरी फ्रैंकली स्पीकिंग दोनों के लिए ही ये फाइट काफी अनफेयर फाइट है। ऑब्वियसली Alexander के लिए ये फाइट ज्यादा अनफेयर है, बट Islam Makhachev भी इधर लूज लूज सिचुएशन में है।
अगर islam makhachev इस फाइट को जीत जाता है तो काफी लोग उसे क्रेडिट नहीं देंगे और हर कोई यही बोलेगा कि Alexander Volkanovski के पास टाइम भी नहीं था प्रिपेयर करने का, तो उसका हारना तो ऑलमोस्ट सर्टेन था। और अगर अलेक्जेंडर सबको शॉक करके islam makhachev को डिफीट कर देता है तो islam makhachev को तो सोशल मीडिया नहीं छोड़ने वाला। अब दूसरी तरफ Alexander Volkanovski की बात करें तो सबसे पहले तो मैड रिस्पेक्ट अलेक्जेंडर के लिए, क्योंकि ये मूव सच में एक चैड मूव है and I can guarantee you कि बहुत सारे light weight fighters Islam Makhachev के साथ फाइट करने को 10 डेज के शॉर्ट नोटिस में नहीं लेते। बट इसी के साथ पॉइंट इधर ये है कि क्या अलेक्जेंडर के लिए ये राइट मूव है या फिर नहीं। जब पहली बार इन दोनों ने फाइट की थी तो Alexander Volkanovski एक काफी क्लोज फाइट को हारा था islam makhachev से, तो इसलिए इस फाइट में अलेक्जेंडर को लेकर सबकी एक्सपेक्टेशंस काफी हाई होंगी। Also we have to consider कि मे बी अलेक्जेंडर का लास्ट चांस है और अगर अलेक्जेंडर इस फाइट को हारता है तो बहुत मुश्किल होगा कि islam makhachev उसके साथ तीसरी फाइट करे। अलेक्जेंडर के पास ऑब्वियसली ट्रेनिंग कैंप करने का टाइम ही नहीं है एंड आई रियली डाउट कि उसने इंजरी के बाद से रेसलिंग भी ढंग से ट्रेन की हो। तो I think सब इस बात से एग्री करेंगे कि ये रीमैच Alexander Volkanovski के लिए बहुत मुश्किल होने वाला है। But to be honest, who knows, maybe Alexander shocks the world. Last time भी Alexander Volkanovski ने इतनी अमेजिंग परफॉर्मेंस की थी जिसने सबको शॉक कर दिया था, क्योंकि उस फाइट में किसी ने भी अलेक्जेंडर को चांस नहीं दिया था। तो इसीलिए हम अलेक्जेंडर को कंप्लीटली इस फाइट से OUT भी नहीं कर सकते। बाय द वे एक और क्वेश्चन है, ये बीएमएफ फाइटर किधर है? जस्टिन गेची अभी बीएमएफ चैंपियन है, तो बैडेस्ट मदरफकर का तो मीनिंग ही यही बनता है कि एनीवेयर एनी टाइम। तो क्या इधर जस्टिन गेची का नहीं बनता था कि वो islam makhachev के साथ फाइट करे? तो इसीलिए अगेन मेरा क्वेश्चन है कि who is the real BMF? Justin Gaethje जो अभी ये कर रहा है या फिर Alexander Volkanovski जो सर्जरी के बाद 10 डेज के शॉर्ट नोटिस में एक वेट क्लास ऊपर जाकर चैंपियन islam makhachev के साथ फाइट कर रहा है।